Good evening everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number 91 पर आ जाइए और फोकस करेंगे इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर यूपीएससी सिविल सर्विसेज के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। देखिए, प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण सेबी एक्ट उन्नीस सौ बयानवे के तहत स्थापित एक वैधानिक निकाय है। प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण के पीठासीन अधिकारी को भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा नियुक्त किया जाता है। मुख्य न्यायाधीश द्वारा नियुक्त किया जाता है या फिर राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है? मुख्य न्यायाधीश के द्वारा ही नियुक्त किया जाता है। करेक्ट है दूसरा स्टेटमेंट। और पहला स्टेटमेंट वैधानिक है या सांविधिक है? वैधानिक है। दोनों के दोनों सही हैं, सी है इसका आंसर। तो प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे के प्रावधानों के तहत एक वैधानिक निकाय है। ठीक है, पहला करेक्ट हो गया। इसका मुख्यालय है मुंबई में। देखिए, अगर बात करें सेबी की, तो जो सेबी है वो एक अर्ध विधायी, अर्ध न्यायिक और अर्ध कार्यकारी निकाय है। ठीक है, और सेबी के अंडर है प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण। अब देखिए, प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण में एक पीठासीन अधिकारी होता है, एक पीठासीन अधिकारी, और दो होते हैं इसके अन्य सदस्य, यानी टोटल हो गए तीन मेंबर। केंद्र सरकार द्वारा प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण के पीठासीन अधिकारी को भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या उसके द्वारा नामित किसी अन्य व्यक्ति के परामर्श से नियुक्त किया जाता है। न्यूयॉर्क कन्वेंशन से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, न्यूयॉर्क कन्वेंशन जैविक विविधता के संरक्षण हेतु एक कानूनी संधि है। इसे न्यूयॉर्क आर्बिट्रेशन कन्वेंशन के नाम से भी जाना जाता है। देखिए, बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड नहीं है, ये गलत है पहला वाला स्टेटमेंट, केवल दूसरा वाला करेक्ट है। तो बी हो जाएगा इसका आंसर, ये बी हो जाएगा ना इसका आंसर, बी होगा, प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है। तो देखिए, convention on convention on recognition and enforcement of foreign arbitral awards, जिसे न्यूयॉर्क आर्बिट्रेशन कन्वेंशन या न्यूयॉर्क कन्वेंशन के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, यह एक अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थ मध्यस्थता के प्रमुख उपकरणों में से एक है। ठीक है, देखिए, मध्यस्थता का आशय यहाँ पर यह है कि यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके तहत समझौते के माध्यम से कोई विवाद एक अथवा एक से अधिक मध्यस्थों, उसमें भी एक स्वतंत्र व्यक्ति या निकाय के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है, जिस पर मध्यस्थ बाध्यकारी निर्णय लेते हैं। ठीक है, तो न्यूयॉर्क कन्वेंशन या फिर न्यूयॉर्क आर्बिट्रेशन कन्वेंशन एक ही बात है। ठीक है, इसको पढ़ लेना एक्सप्लेनेशन को एक दो बार, तभी समझ में आएगा। बायोडाइवर्सिटी से संबंधित नहीं है ये। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। गंगा नदी डॉल्फिन से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, गंगा डॉल्फिन भारत और चीन की नदी प्रणालियों में पाई जाती है, पहला स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट है, यह केवल मीठे जल निकायों में ही जीवित रह सकती है। ऐसा है क्या? इसे वर्ष 2009 में उत्तर प्रदेश का राजकीय जलीय जीव घोषित किया गया था। बताइए कौन सा करेक्ट है। देखिए, गंगा नदी डॉल्फिन दृष्टिहीन होती है, ये देख नहीं सकती, मुंह से पराश्रव्य तरंगे, ठीक है, मुंह से आवाज़ निकालती है, जल में तैरती है, सुसु की आवाज़, इसलिए इसको सुसु भी बोलते हैं, ठीक है। और ये भारत में तो है लेकिन चीन की नदी प्रणालियों में नहीं है। गंगा डॉल्फिन गलत है पहला वाला स्टेटमेंट। केवल मीठे जल निकाय में जीवित रह सकती है, ये सही है दूसरा वाला स्टेटमेंट। इसे वर्ष 2009 में उत्तर प्रदेश का नहीं पूरे भारत का जलीय जीव घोषित किया गया था। करेक्ट, इनकरेक्ट हो गया लो तीसरा भी, तो केवल दूसरा वाला इसमें करेक्ट हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। यूपीएससी की फेवरेट है, कई बार प्रश्न बनाया इस पर। तो गंगा नदी डॉल्फिन की आधिकारिक तौर पर खोज हुई थी 1801 में। गंगा नदी डॉल्फिन नेपाल में, भारत में और बांग्लादेश की गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना और कर्नाफुली सांगू नदी प्रणालियों में रहती है। ये गंगा डॉल्फिन केवल मीठे पानी में रह सकती है और वास्तव में यह दृष्टिहीन होती है, देख नहीं सकती। फिर कैसे तैरती है ये, चीज़ों का पता कैसे लगाती है? ये जो है तैरते हुए पराश्रव्य तरंगों, सॉरी ध्वनि का उत्सर्जन करती है, ठीक है, और इसी के द्वारा जो है ये शिकार करती है। जो मछलियों, ये जो ध्वनि मुंह से निकालती है वो मछलियों और अन्य शिकार से टकरा कर वापस लौटती है, तो इसको पता चल जाता है हाँ कोई है सामने। और उसी के तौर पर ये अपने दिमाग में जो है उनकी एक छवि जो है बना लेती है अपने माइंड में। इसे सुसु भी कहा जाता है, ठीक है। देखिए, बात करें गंगा नदी डॉल्फिन की आबादी की तो लगभग 1200 से 1800 के बीच है। यह संपूर्ण नदी पारिस्थितिक तंत्र के स्वास्थ्य का एक विश्वसनीय संकेतक भी है। गंगा नदी डॉल्फिन को वर्ष 2009 में भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय जलीय जीव national aquatic animal of India के रूप में मान्यता दी थी, न कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने।
क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। जियो टेक्सटाइल्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जियो टेक्सटाइल्स एक पारगम्य सामग्री है जिसका उपयोग नालियों में होने वाले जमाव को रोकने के लिए किया जाता है। जियो टेक्सटाइल्स का उपयोग जो है ढलानों या तटबंधों या नदी तटबंधों के स्थिरीकरण के लिए भी किया जा सकता है। बिल्कुल ये करेक्ट है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। तो देखिए जियो टेक्सटाइल सिंथेटिक रेशे हैं जिनमें पॉलीएस्टर, पॉलीप्रोपाइलिन या फिर मानव निर्मित सामग्री शामिल हैं। इनकी पारगम्यता अलग अलग होती है। पारगम्यता का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि उनकी सतहों में बहुत छोटे छोटे छिद्र होते हैं जो तरल या गैसों को इनसे होकर गुजरने की अनुमति देते हैं। बात करें जियो टेक्सटाइल सिंथेटिक रेशों की विशेषताओं की, तो ये प्राकृतिक रूप से मजबूत होते हैं, अत्यधिक टिकाऊ होते हैं, टूट फूट, मोड़वे, नमी के लिए जो है प्रतिरोधी होते हैं और किसी भी सूक्ष्मजीवी हमले से मुक्त होते हैं। ठीक है, इनका उपयोग ढलानों, नदी तटबंधों, खान के ढेर खान के ढेर वाले ढलानों के स्थिरीकरण एवं मृदा अपरदन आदि को रोकने के लिए किया जा सकता है। देखिए, यह नालियों में होने वाले जमाव को रोकने के लिए प्रभावी फिल्टर के रूप में कार्य करते हैं। कौन? जियो टेक्सटाइल्स सिंथेटिक रेशे। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, इंपॉर्टेंट है प्रश्न। फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट 2021 निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी की गई है बताइए। किसके द्वारा जारी की जाती है वैसे ये फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट कौन सी संस्था जारी करती है? देखिए, खाद्य एवं कृषि संगठन लगाकर गलत मत कर देना इसको, और ना ही विश्व खाद्य कार्यक्रम इसका उत्तर है। ठीक है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम बोलते हैं ना इसको, इसी को मिला है ना इस बार नोबेल प्राइज शांति का। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम भी नहीं है, ये है इसका उत्तर। पर्यावरण, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, United Nation Environment Programme UNEP। तो हाल ही में संयुक्त राष्ट्र कार्यक्रम ने यानी United Nation Environment Programme UNEP ने फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट जो है 2021 जारी की है। किसने? United Nations Environment Programme UNEP ने। देखिए, इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2019 में खाने के लिए उपलब्ध भोजन का 17% बर्बाद हो गया और लगभग 69 करोड़ लोगों को खाली पेट सोना पड़ा। वो कहाँ कहाँ बर्बाद हुआ? घरों में 11%, खाद्य सेवा में 5% और खुरदरा क्षेत्र में 2%। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना, तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। CBI Central Bureau of Investigation एक सांविधिक निकाय है, मतलब स्टैचुरी बॉडी है क्या? संथानम समिति ने सीबीआई की स्थापना की सिफारिश की थी और सीबीआई जो है वो कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग के प्रशासनिक नियंत्रण में है, यानी डीओपीटी।
डीओपीटी में या फिर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है, गृह मंत्रालय के अंतर्गत है। देखिए डीओपीटी में ये करेक्ट है, तीसरा वाला स्टेटमेंट बिल्कुल। संथानम समिति की सिफारिश से बनी थी सीबीआई। ये एक संवैधानिक निकाय नहीं है, ना तो ये संवैधानिक है और ना ही ये सांविधिक है। ठीक है, दूसरा तीसरा करेक्ट है, बी है इसका आंसर। क्यों नहीं है अभी पता चलेगा आपको। तो देखिए सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई की स्थापना जो है उन्नीस सौ तिरसठ में गृह मंत्रालय के एक प्रस्ताव द्वारा की गई थी। सीबीआई एक सांविधिक निकाय नहीं है, यह जो है वो दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 से जो है अपनी शक्तियाँ प्राप्त करता है, इसलिए। ठीक है, तो पहला वाला तो गलत हो गया। सीबीआई की स्थापना भ्रष्टाचार निवारण पर संथानम समिति उन्नीस सौ बासठ से चौंसठ द्वारा की गई थी, मतलब संथानम समिति के द्वारा की गई थी। दूसरा वाला करेक्ट है। सीबीआई कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग डीओपीटी के प्रशासनिक नियंत्रण में आता है। ठीक है, अगर लिखा हो रक्षा मंत्रालय, गृह मंत्रालय, तो उसको जो है एलिमिनेट कर देना। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफ योजना के संदर्भ में विचार करना है। देखिए कर्मचारी और नियोक्ता दोनों के द्वारा ही कर्मचारी के मूल वेतन और महंगाई भत्ते का बारह प्रतिशत ईपीएफ में जमा किया जाता है। ईपीएफओ योजना उन कर्मचारियों के लिए अनिवार्य है जिनका मूल वेतन हर महीने पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक नहीं है। करेक्ट है क्या? बारह प्रतिशत है या ज़्यादा है? देखिए बारह प्रतिशत ये करेक्ट है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। तो ईपीएफओ अधिनियम उन्नीस सौ बावन कारखानों और अन्य प्रतिष्ठानों में कार्य करने वाले कर्मचारियों को संस्थागत भविष्य निधि प्रदान करता है। कर्मचारी के मूल वेतन और महंगाई भत्ते का बारह प्रतिशत कर्मचारी और नियोक्ता दोनों ही ईपीएफ में जमा करते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह में सुझाव दिया गया था कि कर्मचारियों को अपने वेतन का बारह प्रतिशत ईपीएफ में ईपीएफओ में जमा करने या इसे वेतन के रूप में प्राप्त करने का विकल्प को चुनने की अनुमति दी जाए। देखिए ईपीएफओ योजना उन कर्मचारियों के लिए अनिवार्य है, ठीक है, मैंडेटरी है, जिनका मूल वेतन प्रतिमाह यानी मंथली पंद्रह हज़ार रुपये तक है। ठीक है, पंद्रह हज़ार रुपये तक है, उससे अधिक नहीं है, इसलिए सही है दूसरा वाला स्टेटमेंट भी। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। भारत में बीमा लोकपाल से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए बीमा लोकपाल की शक्तियाँ, बीमा लोकपाल के कार्य, बीमा लोकपाल के कार्यालय की शर्तें आदि सभी बीमा लोकपाल नियम 2017 द्वारा निर्धारित किए गए थे। बीमा लोकपाल का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है और यह पुनर्नियुक्ति का योग्य पुनर्नियुक्ति के योग्य नहीं होता। बीमाकर्ताओं, एजेंटों, दलालों और अन्य मध्यस्थों की सेवा में कमियां इसके अधिकार क्षेत्र के दायरे में आती हैं। कौन सा वाला सही है?
पहला वाला सही है 2017 सही है, और तीसरा वाला सही है। इसका कार्यकाल बिल्कुल तीन वर्ष का होता है और सत्तर साल जो भी पहले पूरा हो जाए अपने पद पर बना रहता है। पुनर्नियुक्ति का योग्य है ये। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, तो दो को एलिमिनेट करके इसका आंसर लगा दो ऑप्शन नंबर बी, केवल एक और तीन। तो बीमा लोकपाल का कार्यकाल तीन साल का होता है, इतना तो सही है, और अधिकतम सत्तर वर्ष की आयु तक यह पद धारण करता है। इसकी पुनर्नियुक्ति की जा सकती है। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। के एस पुट्टास्वामी बनाम भारत संघ मामला 2017 का ऐतिहासिक निर्णय निम्नलिखित में से कौन से अधिकार का संरक्षण करता है? भोजन का अधिकार, विदेश भ्रमण का अधिकार, निजता का अधिकार या फिर भाषण का अधिकार। निजता का अधिकार, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2017 में के एस पुट्टास्वामी बनाम भारतीय संघ ऐतिहासिक निर्णय में गोपनीयता और उसके महत्व को वर्णित किया। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार निजता का अधिकार एक मौलिक और अविच्छेद अधिकार है। इसके तहत व्यक्ति से जुड़ी सभी सूचनाओं के साथ उसके द्वारा लिए गए निर्णय शामिल होते हैं। सी वाला सही है। निजता के अधिकार को अनुच्छेद 21 के तहत जीवन के अधिकार और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के आंतरिक भाग के रूप में तथा संविधान के भाग तीन द्वारा गारंटीकृत स्वतंत्रता के हिस्से के रूप में संरक्षित किया गया है। आर्टिकल 21 यूपीएससी का फेवरेट है, पिछले दो सालों में सवाल पूछा है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। कभी कभी समाचारों में रहने वाला चाबहार पोर्ट या चाबहार बंदरगाह कहाँ स्थित है, बताइए। दक्षिण पूर्वी, दक्षिण पूर्वी कर दिया सब में तो। अब बताइए, बांग्लादेश में, ओमान में, ईरान में या फिर पाकिस्तान में चाबहार पोर्ट? देखिए, यह है ओमान की खाड़ी में, यानी दक्षिणी पूर्वी ईरान, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो भारतीय विदेश मंत्रालय ने 4 मार्च को नई दिल्ली में आयोजित होने वाले समुद्री, ठीक है, समुद्री भारत शिखर सम्मेलन 2021 के अवसर पर जो है चाबहार बंदरगाह मनाया, सॉरी चाबहार दिवस मनाया, चाबहार डे मनाया। ठीक है, चाबहार बंदरगाह ओमान की खाड़ी में दक्षिण पूर्वी ईरान में स्थित है। यह बंदरगाह ईरान के एकमात्र समुद्री बंदरगाह के रूप में कार्य करता है। इस बंदरगाह में दो अलग अलग पोर्ट शामिल हैं, जिनके नाम हैं शाहिद बेहेश्ती और दूसरे का नाम है शाहिद कलंतरी। ठीक है, देखिए इस पोर्ट को पहली बार जो है 1973 में ईरान के आखिरी शाह द्वारा प्रस्तावित किया गया था और इसका जो पहला चरण है वो उन्नीस सौ तिरासी में खोला गया था। ठीक है, इस पोर्ट को पहली बार 1973 में, ये डेट कौन सी है, जब प्रोजेक्ट टाइगर चला था भारत में, कॉर्बेट नेशनल पार्क में उत्तराखंड के।
तो चार तारीख को मनाया गया भारतीय समुद्री शिखर सम्मेलन 2021 और इसके अवसर पर चाबहार दिवस मनाया गया, इसलिए न्यूज़ में है ये। तो याद रखिए चाबहार पोर्ट दक्षिण पूर्वी ईरान में है। तो ये पंद्रह दस प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।